नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। फाइनली दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बिहार कॉमर्स एसटीटी परीक्षा 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके लिए आज से आवेदन शुरू हो रही है और अंतिम तिथि 17 जनवरी 2023 तक निर्धारित की गई है। तो ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसके लिए कौन-कौन से अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्या-क्या योग्यता आपके पास होनी चाहिए, इसके लिए आयु सीमा क्या रखी गई है, साथ ही साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लगेगा, कौन से विषय का शिक्षक बनेंगे और इसके एग्जाम पैटर्न सिलेबस क्या रखे गए हैं, वो सारी जानकारी हम आप सभी को स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताएंगे। तो हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत सारे अभ्यर्थी लगभग जो है तीन साल चार साल से जो है इसका इंतज़ार कर रहे थे, तो अब इंतज़ार आप सभी का समाप्त हो चुकी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे संबंधित और भी कोई प्रश्न अगर रह जाएगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसके लिए जो है कौन-कौन से अभ्यर्थी आवेदन करेंगे, तो कोई कैसे जो है शिक्षक बनेंगे। दोस्तों, बिहार एसटीटी परीक्षा जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा एस आयोजित करवाई जाती है, जिसे माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के नाम से जानते हैं। लेकिन इसमें जो है दो तरीके से होता है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो होता है यह नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास के शिक्षक बनने के लिए होता है, जबकि पेपर टू जो होता है यह अलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास के शिक्षक बनने के लिए होता है, यानी कि माध्यमिक में भी प्राइमरी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक होता है। तो ये जो है उच्च माध्यमिक शिक्षक बनने के लिए पेपर टू का आयोजन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित करवाई जा रही है, जो कॉमर्स संकाय के लिए है। आप सभी को मालूम है कि क्लास अलेवेंथ और ट्वेल्थ में चूँकि ये डिग्री कॉलेज के अंतर्गत आ जाते हैं, तो इसमें जो है कॉमर्स विषय की पढ़ाई होती है, लेकिन हाई स्कूल जैसे नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास में कॉमर्स विषय की पढ़ाई नहीं होती है। तो इसलिए जो है पेपर टू में इसे सम्मिलित किया गया है, ताकि जो भी स्टूडेंट कॉमर्स विषय से शिक्षक बनना चाहते हैं तो उसका जो है स्नातक में तो कॉमर्स होना ही चाहिए। तो कॉमर्स विषय का शिक्षक बनने के लिए आप सभी को स्नातक कॉमर्स विषय से, इसके बाद आपके पास पीजी की डिग्री होनी चाहिए और आपके इसके साथ साथ बीएड की डिग्री होना अनिवार्य है, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। तो आप समझ गए कि आप अगर टेन प्लस टू स्कूल में जाना चाहते हैं, कॉमर्स विषय का शिक्षक बनना चाहते हैं, तो आप इस फॉर्म को निश्चित तौर पर भर सकते हैं, बशर्ते विषय का आपको ध्यान रखना है। तो इससे संबंधित और भी जानकारी हम आप सभी को मोबाइल स्क्रीन पर लेकर बताते हैं, ताकि हम आप सभी को वहां पर और भी बेहतर जानकारी दे सकेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और गूगल में आपको सर्च करना है Kosi Study. देख लीजिए दोस्तों, आप सभी को इसी तरीके से सर्च कर लेना है Kosi Study. आपका पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे Bihar commerce STET exam 2023 online apply eligibility, और यहाँ पर देखेंगे Bihar STET online form 2023 जो कि साइंस और आर्ट्स विषय के लिए यहाँ पर दिया गया है, और ये जो है कॉमर्स विषय के लिए पेपर टू के लिए दिया गया है। तो ये दोनों चीज़ें अलग है, थोड़ा सा यहाँ पर अंतर है। आप चाहे तो दोनों को पढ़ सकते हैं, लेकिन हम आपको अभी बताने वाले हैं Bihar commerce STET exam 2023 के लिए। तो यहाँ पर इस लिंक को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सभी को इससे संबंधित विस्तृत जानकारी दी गई है। आप चाहे तो इसको पूरा पढ़ सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ें इसमें क्लियर की गई है। आज से आवेदन शुरू हो रही है और 17 जनवरी 2023 तक इसके लिए अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है, हम आपको फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको उसके अनुसार से बताएंगे। हालांकि यहाँ पर हर जानकारी दी गई है, आप चाहे तो खुद से यहाँ पर पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आप सभी को इसका फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे नोटिफिकेशन कैलेंडर लिख रहा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, वाणिज्य संकाय के लिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एसटीटी 2022 के आयोजन एवं उक्त परीक्षा से संबंधित विस्तृत जानकारी यहां पर दिया गया है पेपर टू के लिए। तो यहां पर सबसे पहले देखेंगे संरचना दी गई है, जिसमें बताया गया है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रश्न जो होंगे वो बहुविकल्पीय होंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। यहाँ पर विषय के विवरण दिए गए हैं विषय कोड के साथ। जैसे कि आपको पता है कॉमर्स विषय में जो विषय होते हैं उनके कोड, बिजनेस स्टडी 209 है, अकाउंटेंसी 210 है, इंटरप्रेन्योरशिप 211 है। इसके बाद पेपर का जो सिलेबस यहाँ पर दिया गया है आप सभी देखेंगे। उच्च माध्यमिक के तहत आने वाले वाणिज्य संकाय के विषय के लिए राज्य स्तर के विश्वविद्यालयों में जो स्नातक प्रतिष्ठा का स्तरीय जो विषय की पढ़ाई होती है, तो उन्हीं स्तर का जो है यहाँ पर प्रश्न आप सभी से पूछे जाएंगे, यानी कि स्नातक लेवल का ही जो यूनिवर्सिटी में लागू है अभी। इसके बाद यहाँ पर परीक्षा का पैटर्न देखेंगे तो माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न जो होंगे वो 100 अंकों के होंगे विषय वस्तु से, जबकि 50 अंक होंगे आपका शिक्षण कला से। इसके साथ साथ इसमें अन्य दक्षताओं पर आधारित प्रश्न होंगे। तो इस तरीके से टोटल 150 अंकों की यहाँ पर परीक्षा होगी। सभी प्रश्न जो है आपका इसमें बहुविकल्पीय रहने वाला है।
आहारता की बात करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि भारत का नागरिक होना चाहिए और बिहार का निवासी होना चाहिए। बिहार नगर निकाय, जिला परिषद, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालय सेवा या फिर जो भी कहे नियमावली का लाभ मिलने वाला है वो लाभ तो मिलेगा ही। इसके बाद यहाँ पर जो है पेपर टू के तहत वाणिज्य संकाय के अंतर्गत आने वाले विषयों में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ पीजी की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग एवं महिला को न्यूनतम अंकों में पाँच प्रतिशत की एक्स्ट्रा छूट दी जाएगी। कह सकते हैं पैंतालीस प्रतिशत के साथ जो है स्नातकोत्तर की डिग्री होना चाहिए। और किसको किसको छूट यहाँ पर मिल रही है वो चीज़ें यहाँ पर नीचे बताई गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक और पॉइंट है, देख लीजिए। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 में सम्मिलित होने के लिए अभ्यर्थियों को आवेदन की तिथि तक प्रशैक्षणिक बीएड की डिग्री धारिता करना अनिवार्य है। अगर मान लीजिए कि 17 जनवरी तक जो है ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि रखी गई है तो 17 जनवरी 2023 से पहले आपके पास जो है सभी डिग्री होना अनिवार्य है। साथ ही साथ बीएड प्रशिक्षण का जो जो डिग्री है वो आपके हाथों में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर प्रमाण पत्र जो है आपको अपलोड करना होगा, जिसका विवरण जो है हम आपको आगे बताएंगे। इसके बाद देखेंगे उम्र सीमा में छूट। तो यहाँ पर माध्यमिक शिक्षक पात्रा पात्रता परीक्षा 2022 में सम्मिलित होने हेतु यहाँ पर 2022 ही लिखा हुआ है, क्योंकि यह 2022 का नोटिफिकेशन ही है जो कि 23 में आया है, ऐसा कह सकते हैं। इसलिए जो है आयु सीमा का जो काउंटिंग होगा वो 1 अगस्त 2022 को यहाँ पर देखेंगे न्यूनतम आयु सीमा 21 वर्ष होनी चाहिए। सभी कोटि के प्रशिक्षित उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्ष की छूट दी जाएगी। 10 वर्ष की छूट सभी कोटि के अभ्यर्थी को यहाँ पर मिलेगी। इसके बाद नीचे आते हैं तो आप सभी देखेंगे बिहार सरकार के नियमानुसार जो संकल्प संख्या दो सौ चौरानवे दिनांक सात ग्यारह दो हज़ार सोलह द्वारा प्रकाशित किए गए हैं, तो यहाँ पर जो है उस प्रावधान के अनुसार कोटिवार उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सीमा जो है यहाँ पर निर्धारित की गई है। जो पुरुष होंगे जनरल कैटेगरी के सैंतीस वर्ष, जनरल कैटेगरी के महिला के लिए चालीस वर्ष, इसके बाद महिला पुरुष पिछड़ा वर्ग के बीसी कैंडिडेट के लिए चालीस वर्ष, ईबीसी कैंडिडेट मेल और फीमेल दोनों के लिए चालीस वर्ष, अनुसूचित जाति मेल फीमेल दोनों के लिए यहाँ पर बयालीस वर्ष, अनुसूचित जनजाति के लिए मेल फीमेल दोनों के लिए बयालीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा यहाँ पर निर्धारित की गई है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि आयु सीमा में जो है यहाँ पर दिव्यांग कैंडिडेट को दस वर्ष की छूट दी जाएगी।
इसके बाद यहाँ पर देखेंगे और भी प्रावधान है, अलग अलग कैटेगरी को जो है अलग अलग तरीके से छूट दी जाएगी, वो चीज़ें भी यहाँ पर बताया गया है। जो भी भूतपूर्व सैनिक अभ्यर्थी है उनको अधिकतम उम्र सीमा में तीन वर्ष की एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। इसके बाद और भी यहाँ पर जो है रियायत जो है दी गई है, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर अधिकतम उम्र कितना होना चाहिए, यहाँ पर देखेंगे जो भूतपूर्व सैनिक है इनका जो है वास्तविक उम्र आवेदन के समय अधिकतम जो है यहाँ पर संतावन वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। ये केवल जो है भूतपूर्व सैनिक के लिए बताई गई है। अब यहाँ पर देखिए न्यूनतम अंक कितना होना चाहिए किस कैटेगरी के लिए, वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई है जो 2007 के अनुसार ही यहाँ पर दिया गया है। जनरल के लिए 50 प्रतिशत अंक एसटीटी परीक्षा में लाना होगा। यहाँ पर बीसी कैंडिडेट के लिए पैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत अंक, ईबीसी के लिए बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत अंक, इसके बाद एससी एसटी के लिए चालीस प्रतिशत, दिव्यांग के लिए चालीस प्रतिशत, महिला कैंडिडेट के लिए भी चालीस प्रतिशत न्यूनतम अंक निर्धारित की गई है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र में यहाँ पर दिया गया है कि एसटीटी परीक्षा 2022 में पेपर टू में उत्तीर्ण सभी अभ्यर्थियों को यहाँ पर प्रमाण पत्र निर्गत किया जाएगा। जब भी वैकेंसी आएगी तो आप इस प्रमाण पत्र को जो है आवेदन में संलग्न करेंगे। अभी वैकेंसी नहीं आई है, बल्कि वैकेंसी के लिए जो है पात्रता परीक्षा ही लिया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर जो वैलिडिटी जो है यहाँ पर लाइफ टाइम कर दी गई है। इसका जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा आपको लाइफ टाइम के लिए इसको वैलिड कर दिया गया है, यानी कि अगर आप एक बार पास हो जाते हैं तो दोबारा फिर से जीवन भर में एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। मौका मिल रहा है तो निश्चित रूप से यहाँ पर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन की भी प्रक्रिया अपनाई जाएगी। हो सकता है अलग अलग शिफ्टों में जो है यह परीक्षा लिया जाए तो अलग अलग स्तर में लिया जाएगा, तो प्रश्न का लेवल भी अलग अलग होगा अलग अलग शिफ्टों में, जिससे जो है यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन विधि अपनाई जाती है ताकि किसी विशेष पाली के अभ्यर्थी को कोई लाभ या कोई हानि न हो। इसलिए इस परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन विधि अपनाकर परीक्षाफल प्रकाशित किया जाएगा। तो यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया variation of zone Z score normalisation method से की जाएगी। हो सकता है इसमें और सारी प्रक्रिया हो जिसमें कि अलग अलग फैक्टर को अपनाया जा सकता है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे 150 अंकों की यह परीक्षा हो रही है। अगर किसी अभ्यर्थी को का जो है मान लीजिए कि चेक करने के बाद जो है रॉ स्कोर छिहत्तर होता है और नॉर्मलाइजेशन जैसे ही लागू होता है तो चौहत्तर दशमलव नौ जीरो हो जाता है। तो ऐसे में जो है निर्धारित उत्तीर्ण अंक जो यहाँ पर दिया गया है, कुल अंक का 150 का 50 प्रतिशत निकाला जाएगा। अगर 75 स्कोर अगर आपका नहीं आता है तो आपका रिजल्ट जो है अनुत्तीर्ण माना जाएगा। तो यहाँ पर जो है 150 का पचास परसेंट लिया गया है, यानी कि पचहत्तर परसेंट आपका आना अनिवार्य है। इसके अलावा अलग अलग कैटेगरी में जो है यहाँ पर पाँच प्रतिशत की हो सकता है छूट मिले, वो चीज़ें हम आपको बता दिए हैं कि पाँच प्रतिशत की छूट, पाँच प्रतिशत की छूट आपको इसमें तो नहीं मिल रहा है, लेकिन विषय वस्तु में अगर आपका जो है जैसे कि मान लीजिए कि स्नातकोत्तर या फिर पीजी के है तो उसमें अगर आपका पाँच प्रतिशत कम है तो अलग अलग कैटेगरी को जो है पाँच प्रतिशत की रियायत दी गई है, लेकिन इसमें आपको जो है इतना अंक लाना अनिवार्य है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर जो है निगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं किया गया है, किंतु नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में अपेक्षाकृत अधिक प्रश्नों के गलत उत्तर दिए जाने की स्थिति में नॉर्मलाइजेशन स्कोर जो है ऋणात्मक प्रभाव आ सकता है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। परीक्षा शुल्क की बात करेंगे तो जनरल कैटेगरी के student, S C S T sorry general category के स्टूडेंट, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को यहाँ पर नौ सौ साठ रुपया, एस सी एस टी और दिव्यांग कैंडिडेट को सात सौ साठ रुपया आवेदन शुल्क के रूप में या परीक्षा शुल्क के रूप में आपको भुगतान करना होगा। 150 अंकों की परीक्षा में आपको कुल जो है 150 मिनट दिए जाएंगे और यह परीक्षा जो है ऑनलाइन आयोजित की जाएगी। यहाँ पर देखेंगे शुरू शुरू में ही मेंशन कर दिया गया है ऑनलाइन विधि से आयोजित की जाएगी यह परीक्षा। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि यहाँ पर मेंशन कर दी गई है, जो कि हम आपको बता ही दिए हैं कि आज से ये जो है आवेदन शुरू हो रही है, यानी कि तीन जनवरी से लेकर सत्रह जनवरी 2023 तक जो है अंतिम तिथि यहाँ पर निर्धारित की गई है। इसके अलावा यहाँ पर परीक्षा फॉर्म भरने की विधि बताई गई है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के ऑफिशियल वेबसाइट से जो है ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जो है पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद परीक्षा फॉर्म भरेंगे, उसके बाद कलर फोटो आप अपलोड करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आप सभी को अपलोड करना होगा, जिसमें आपको मैट्रिक का अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र जन्मतिथि के लिए वेरीफाई किया जाएगा। इसके बाद इंटर का प्रमाण पत्र जो मूल होता है, उसके बाद अंक पत्र आपको लगेगा। स्नातक का भी अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र, स्नातकोत्तर का भी प्रमाण पत्र एवं अंक पत्र, बीएड का भी प्रमाण पत्र एवं अंक पत्र, और भी कोई शैक्षणिक योग्यता अगर हो तो आप उसे अपलोड जरूर कीजिएगा। इसके बाद जो है अगर आप अपने कैटेगरी का लाभ लेना चाहते हैं तो उसका जो है आप सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लीजिएगा, ठीक है। क्रीमीलेयर, नॉन क्रीमीलेयर जितना भी होता है सब कुछ बनवा लीजिएगा ताकि आपको दिक्कत ना हो।
इसके बाद यहाँ पर देखिए, जो कोई भी महिला कैंडिडेट है तो आप में से बहुत सारे कमेंट करते हैं कि हम अपने ससुराल से बनाएं, मायके से बनाएं या फिर पति के घर से हमको बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं जाति के लिए जो है यहाँ पर देखेंगे क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम से बनेगा एवं पिता के नाम से ही जो है गांव से ही जो है यहाँ पर निर्गत होगा। यहाँ पर देख लीजिए, पिता के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, न कि पति के नाम से। इसके बाद दिव्यांग कैंडिडेट है तो उस कंडीशन में आपको दिव्यांग सर्टिफिकेट बनवा लेना है। इसके बाद भूतपूर्व सैनिक है तो अधिकतम आयु सीमा में छूट लेने के लिए या फिर और भी छूट लेने के लिए आपको जो है ये सर्टिफिकेट लगा लगाना ही है। इसके बाद सभी डिटेल भरने के बाद जो है आप यहाँ पर मेक पेमेंट करेंगे और जो रिसिप्ट आएगा उस रिसिप्ट को आप निश्चित रूप से प्रिंट आउट कर अपने पास रख लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लास्ट में आपको जो है शुल्क भुगतान करना है, तो जितना भी रिसिप्ट आपको मिलेगा उसे आपको प्रिंट आउट कर अपने पास रख लेना है, यूज़र आईडी को भी अपने पास रख लेना है। तो वही सारी चीज़ें बताई गई है जो हम आपको बता दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर कोई भी समस्या आती है तो आप जो है इस हेल्प डेस्क ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। तो जैसे ही आप Kosi study dot com पर आते हैं तो सबसे ऊपर ही आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जिसमें आपको विस्तृत जानकारी यहाँ पर दी गई है और आवेदन लिंक भी आप सभी को यहीं से मिल जाएगा। तो आपको Bihar commerce STET exam 2023 link पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको विस्तृत जानकारी प्राप्त कर लेना है। यहाँ पर हर जानकारी जो है अपडेट की गई है, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप सभी को अप्लाई लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। हालांकि अप्लाई लिंक जो है यहाँ पर जल्द ही एक्टिव हो जाएगा, आप सभी यहाँ से आवेदन कर सकेंगे। संबंधित कोई और भी जानकारी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उस पर कोशिश करेंगे अलग से वीडियो ला दें। धन्यवाद आप सभी का।